हाय गाइस, आज की वीडियो में मैं 3 दिनों का juice diet दिखा रही हूँ जिसे आप 5 किलो तक कम कर पाएंगे। साथ ही आपकी बॉडी से टॉक्सिन्स कम होंगे और आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी। ये आसान है फॉलो करने में क्योंकि इस डाइट में कोई कुकिंग नहीं है। तो चलिए शुरू करें। इस डाइट के शुरू करने के 2 दिन पहले से आपको अपने बॉडी को अंदर से साफ करना होगा। इन 2 दिनों में अपने दिन की शुरुआत 500 ml गुनगुने पानी में नींबू और अदरक के जूस को मिलाकर पीने से करना है। इसके लिए एक ग्लास में 500 ml गुनगुना पानी लें, फिर थोड़ा सा अदरक का जूस और एक नींबू का जूस डालें। अच्छे से मिलाएं और खाली पेट पी लें। अदरक को कद्दूकस कर उसे निचोड़ लें। इस तरह आपको उसका जूस मिल जाएगा। कम से कम 1 टेबलस्पून होना चाहिए। कैफीन, चीनी, रेड मीट, डेयरी और प्रोसेस्ड खाना नहीं लेना है। ज़्यादा फल, सब्जियां और लीन प्रोटीन लें। और रात को सोने से पहले 1 कप गर्म हर्बल चाय लें, जैसे मिंट टी या कैमोमिल टी। मिंट टी की रेसिपी मेरे चैनल में है और कैमोमिल का टी बैग भी मैंने एक वीडियो में दिखाया है। इन 2 दिनों के बाद 3 दिनों का juice diet शुरू करना है। ये तीनों दिन एक समान होंगे। सुबह खाली पेट 250 ml गुनगुने पानी में अदरक और नींबू के जूस को मिलाकर पिएं। नाश्ते में 500 ml orange colour का जूस पीना है। मैं ब्रेविल का स्लो जूसर यूज़ कर रही हूँ। अगर आप ब्लेंडर यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा सा पानी मिलाएं और बाद में छान लें। इस जूस को बनाने के लिए हमें लेना है 500 ग्राम कद्दू, एक छोटा टुकड़ा फ्रेश हल्दी का, एक छोटा टुकड़ा फ्रेश अदरक का, एक संतरा जिसके बीज निकाल लें, एक मीडियम साइज की शकरकंदी छिलके के साथ और एक रेड एप्पल। वैसे तो आप कोई भी वैरायटी यूज़ कर सकते हैं। कद्दू के पीसेस काट लें और छिलका और बीज निकाल दें। स्वीट पोटैटो आप कोई भी कलर का ले सकते हैं। एप्पल स्किन के साथ लेना है। इसके भी बीज निकाल लें अगर ब्लेंडर यूज़ कर रहे हैं तो। अब स्लो जूसर या ब्लेंडर चलाकर ज़्यादा से ज़्यादा जूस निकाल लें। इस जूस में यूज़ किए हुए फूड्स आपको शायद अजीब लगे, शायद नहीं पक्का, लेकिन इसका टेस्ट बहुत बढ़िया है। आपने ऐसा बिल्कुल नहीं सोचा होगा, ये इतना ज़बरदस्त है। इसलिए कद्दू सुनते ही आइडिया ड्रॉप मत कर देना। जब जूस बन जाए तो जल्दी ही पी लें ताकि ऑक्सीडेशन से न्यूट्रिशन लॉस ना हो। अब नाश्ते और लंच के बीच 500 ml नारियल पानी या क्लियर सूप पिएं। नारियल पानी आसान ऑप्शन है क्योंकि ये आपको फ्रेश या कैंड मिल सकता है। कैंड नारियल पानी अगर ले रहे हैं तो ध्यान दें कि चीनी या एडिटिव्स नहीं हो, सिर्फ 100% नारियल पानी हो। और सूप किसी भी चीज़ का हो सकता है, बस क्लियर होना चाहिए। लंच में 500 ml green juice लेना है। ये अच्छा तरीका है हरी सब्जियों को लेने का। इसके ऑप्शंस तो बहुत से हैं, लेकिन मैं आसानी से मिलने वाले ऑप्शंस बता रही हूँ, जैसे 2 खीरे, 1 इंच अदरक, 1 ग्रीन एप्पल या नाशपाती और 2 मुट्ठी पालक के पत्ते। पालक के बदले आप पार्सली, सेलरी, केल लीव्स या ब्रोकली के डंडे डाल सकते हैं। अगर थायराइड पेशेंट हैं तो पालक के बदले सेलरी यूज़ करें।
फिर स्लो जूसर या ब्लेंडर से इनका जूस निकाल लें। अगर आप ब्लेंडर यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा सा पानी मिलाएं और बाद में छान लें। और अब हमारा ग्रीन जूस तैयार है। शाम में 500 ml लाल जूस लेना है, यानी कि रेड कलर जूस। इसको बनाने के लिए मैंने लिया है एक मीडियम साइज की बीट, एक लाल एप्पल, आधा इंच अदरक और 3 गाजर। बीट, अदरक और गाजर को छील लें, फिर स्लो जूसर या ब्लेंडर से इनका जूस निकाल लें। अगर आप ब्लेंडर यूज़ कर रहे हैं तो पानी की क्वांटिटी एडजस्ट कर 500 ml juice बनाएं। छान कर पल्प साइड कर दें। आप इन सारे जूसों के बचे हुए पल्प को कुकिंग या बेकिंग में यूज़ कर सकते हैं। और अब हमारा रेड जूस तैयार है। रात में आप ऑरेंज या ग्रीन जूस में से कोई भी एक पी सकते हैं। और सोने से पहले एक कप हर्बल टी का पिएं, जैसे मिंट, कैमोमिल या हिबिस्कस टी वगैरह। तो इस तरह का juice diet होना है। इतने सारे कलर्स के जूस को पीने से आपको काफ़ी वैरायटी में न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। इन सभी फ्रूट्स और सब्जियों के काफ़ी फ़ायदे हैं और नॉर्मली हर दिन हम ये सारे नहीं खा सकते, इसलिए जूस के फॉर्म में लेना एक अच्छा ऑप्शन है और सिर्फ 3 दिनों का ही डाइट है। इन सारे जूसेस का टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया है, इसलिए ट्राई ज़रूर करें। और हाँ, ये सारी सब्जियां कच्ची होनी है, कद्दू और स्वीट पोटैटो भी। आप बॉइल्ड चीज़ों का जूस नहीं निकाल सकते। क्योंकि इस डाइट से आपको प्रोटीन नहीं मिलेगा, इसलिए इसे सिर्फ 3 दिनों का ही रखना है। ये diet diabetics, PCOS, PCOD patients और प्रेग्नेंट और नर्सिंग महिलाओं के लिए नहीं है। जूस लेने से आपके शुगर लेवल्स फ्लक्चुएट होते हैं, इसलिए आप ये डाइट ना करें। बाकी सब इस डाइट को ले सकते हैं। 3 दिनों के बाद आप वापस 3 टाइम खाना शुरू करें, लेकिन फोकस करें हेल्दी खाने पे। होल फूड्स खाएं, ना कि प्रोसेस्ड फूड्स। ऐसा करने से आपका लॉस्ट वेट भी वापस नहीं आएगा और आपकी बॉडी हल्की और हेल्दी महसूस करेगी। इस 3 डे juice diet के बाद आप मेरा फ्रूटेरियन डाइट भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि वो एक बहुत ही हेल्दी और बैलेंस डाइट है। आशा है ये 3 डे juice diet का वीडियो आपको अच्छा लगा हो। आप मुझे इंस्टाग्राम और Facebook पे भी फॉलो कर सकते हैं, हैंडल्स आपके स्क्रीन पे हैं। वीडियो लाइक, चैनल सब्सक्राइब और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें। और मैं जल्दी मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक याद रखें कि जूस का मतलब है लिक्विड जॉय। Bye bye.